हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करता हूं काफी अच्छे होंगे। तो दोस्तों, ये जो आज का टॉपिक है Loan के ऊपर है, Top-up Loan क्या होता है और इसके अंदर अप्लाई कैसे करते हैं। ये टॉपिक इंटरेस्टिंग काफी होने वाला है। जिन लोगों ने Loan ले रखा है या जो लोग फ्यूचर के अंदर Loan लेना चाहते हैं तो उन लोगों के लिए ये वीडियो जो है काफी यूजफुल होने वाला है। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। तो सबसे पहले जानते हैं कि Top-up Loan होता क्या है। तो जैसे मान लेते हैं हम किसी रेस्टोरेंट के अंदर जाते हैं या किसी जूस वाले के पास जाते हैं और हम ऑरेंज जूस पी रहे होते हैं और उस ऑरेंज जूस का जो ग्लास है हमने 25% जो है खाली कर दिया होता है। तो वापस हम जूस वाले भैया को बोलते हैं कि इसका वापस रिफिल कर दो या इसका टॉप अप कर दो, तो हमारा ग्लास जो है पूरा वापस भर जाता है। तो जैसे भैया ने हमारा ऑरेंज जूस का टॉप अप किया है वैसे के वैसे हम Loan अमाउंट्स पर भी टॉप अप कर सकते हैं। तो इसी के बारे में इस वीडियो के अंदर हम पूरा जानेंगे। तो Top-up Loan क्या होता है कि कोई भी एग्जिस्टिंग Loan हमारा जो चल रहा होता है, मतलब कोई भी Loan जो हमारा ऑलरेडी चल रहा होता है, Home loan है या कोई भी Loan चल रहा होता है, तो उसके ऊपर जो एक्स्ट्रा Loan लिया जाता है, एक्स्ट्रा अमाउंट जो बोरो किया जाता है, उसको Top-up Loan बोलते हैं। तो ये Loan किस लिए लिया जाता है? जैसे कि इमरजेंसी के अंदर हमें जरूरत पड़ जाए, या Personal loan का अल्टरनेटिव मान सकते हैं, या एसेट्स को लिक्विडेट करना है, जैसे गोल्ड प्रॉपर्टी के लिए हम यूज कर सकते हैं। एक्सपर्ट्स का मानना है कि जो Top-up Loan है वो Home loan पर बेटर ऑप्शन रहता है। ये क्या मिलना भी इजी है और इसके अंदर इंटरेस्ट रेट्स भी काफी सही है। सिंपल भाषा में बताऊं तो Top-up Loan क्या है कि एक फाइनेंसिंग ऑप्शन की तरह है, जिसमें बोरोवर जो मतलब Loan लेने वाला होता है उसके पास ऑलरेडी एग्जिस्टिंग Loan होता है। जैसे कि ऑरेंज जूस हमारे पास ऑलरेडी है और खाली हो गया तो उसको रिफिल कर दिया, वैसे के वैसे बोरोवर के पास ऑलरेडी एग्जिस्टिंग Loan होता है और उसके ऊपर Top-up Loan लिया जाता है। और ये Top-up Loan तभी ही दिया जाता है जब क्या है कि Loan लेने वाले का जो ट्रैक रिकॉर्ड है वो काफी अच्छा हो, जैसे हमने जो पुराने जो रीपेमेंट है वो सही टाइम पे किए हों। जब ये सारी कंडीशन सही होती है उसके बाद क्या है कि सेम टर्म्स एंड कंडीशन पर हमें Loan जो है अप्रूव हो जाता है। तो अब देखते हैं Top-up Loan काम कैसे करता है। तो जैसे दोस्तों मान लो हमने Home loan ले रखा है और Home loan को चलते हुए पांच साल जैसे हो गए हैं। अब पांच साल के बाद थोड़ा बहुत होम रिनोवेशन भी करवाना पड़ता है। तो जैसे मान लो हमने कोई भी Home loan लिया हुआ है पचास लाख का दस साल के लिए, तो अभी मान लेते हैं कि पांच साल के रीपेमेंट में अट्ठाईस लाख अमाउंट बचा है। अब रिनोवेट करवाने के लिए हमें एक्स्ट्रा अमाउंट चाहिए तो हमारे पास मल्टीपल ऑप्शन है। तो हम चाहें तो Personal loan भी ले सकते हैं, पर उसके अंदर इंटरेस्ट रेट थोड़ा सा ज्यादा लगेगा। और उसके बजाय Top-up Loan जो फैसिलिटी है वो काफी इजी और आसान मानी जाती है, क्योंकि Loan मिलना भी आसान हो जाता है Home loan पर और उसके अलावा इंटरेस्ट रेट भी काफी कम रहता है। और अगर मान लो आपने Home loan लिया है तो आपको गारंटी नहीं है कि आपको मिलेगा ही मिलेगा Top-up Loan. इसके लिए क्या है कि आपका पिछला रिकॉर्ड ट्रैक किया जाता है, मतलब आपने रीपेमेंट टाइम पे किए हो या नहीं किए हो। अगर आपका क्रेडिट रिपोर्ट जो है फेवरेबल या सही रहता है तो बैंक क्या है कि तुरंत ही कुछ प्रोसेसिंग फीस चार्ज करके आपको Top-up Loan कर देते हैं। तो अब ये तो बात होगी कि Top-up Loans क्या होता है और इसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या होता है। अब इसके अंदर अप्लाई कैसे करना है वो भी हम जान लेते हैं। तो वैसे तो प्राइमरी एप्लीकेंट जिसके नाम पर ऑलरेडी Loan होता है या तो वो भी अप्लाई कर सकता है या उसका को एप्लीकेंट भी अप्लाई कर सकता है Top-up Loans के लिए।
और सैलरीड एम्प्लॉयड होता है उसको Top-Up Loan के लिए चाहिए आइडेंटिटी प्रूफ, रेजिडेंस मतलब केवाईसी है, income proof, property related documents, बाकी छोटे मोटे डॉक्यूमेंट्स जैसे पासपोर्ट साइज फोटो है, चेक है, use of loan, bank statement, employed contract, ये सारी चीजें जो है हमें चाहिए होती है। तो ये सारी चीजें लेके आप अप्लाई कर सकते हैं। तो अब दोस्तों आप home loan, top up loan के बारे में और ज्यादा अगर जानना चाहते हैं तो आप Piramal Finance की वेबसाइट पर विजिट कीजिए और देखिए क्या-क्या ऑप्शंस अवेलेबल हैं। और उसके अलावा उनके कस्टमर केयर पर भी आप बात कर सकते हैं। तो Piramal Finance की वेबसाइट की जो लिंक है मैंने डिस्क्रिप्शन के अंदर प्रोवाइड करवा दी है, तो अभी ही क्लिक कीजिए और पाएं बेस्ट ऑप्शंस फॉर लोन्स।